आज के वीडियो में हम बात करने बाले हैं लेंडंडिंग पेजिस के बारे मैं obviously बात है जैसा कि आपने थमनेल पे देखा होगा यहां पे मैं आपके बताने बाला हूँ कि आप बहुत ही सांधार लेंडिंग पेज पैच कैसे बना सकते हैं और different type के जिस type के भी आप landing pages बनाना चाहें जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं different type के landing page दिखाए दिरे आपको जिस type का landing page चाहिए है या जो भी product promote करने के लिए आपको landing page चाहिए है आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप free में एक सांदार landing page कैसे बना सकते हैं सबसे पहली जो बात आएगी वो यह रहेगी कि landing page की एक्चुली जरूरत क्यों है तो landing page की जरूरत हमको इसके लिए पड़ती है कि कई बार आप कोई भी CPA offers के लिए promote कर रहे हैं या फिर आप affiliate marketing वाले platforms के लिए promote कर रहे हैं या फिर आप simple से emails भी collect अगर करना चाहते हैं तो भी आप landing pages का use कर सकते हैं अभी जो मैंने एक last video बनाया था उसमें मैंने आप के लिए बताया था कि आप कैसे पूरा complete process कर सकते हैं वहाँ पर कुछ लोगों की comment आये कि वो लोग बोल रहे थे कि उनके लिए landing pages बना न बताये कुछ लोगों ने बोला था कि कुछ और platform है क्या जहां पर हम unlimited या free landing pages बना सकते हैं तो वह video भी मैं आपके लिए इसके बाद में लेके आऊंगा से पहली बात जैसे ही मैंने आपके लिए बोला कि landing pages तो आप अगर चाहें कि आपके लेंडिंग pages बनाना है तो एक ये website आपके बता रहा हूं ये जो website है ये mostly इस चीज के लिए है कि आप यहां पर templates देख सकते हैं तो यहां पर मैंने खोला है nicepage.com slash landing page page और यहां पर आप landing page की categories देख सकते हैं ये basically इस चीज के लिए मैं आपके लिए बता रहा हूं कि आप कोई भी landing page अगर बनाना चाहते हैं तो आप यहां पर कुछ उनके template देख सकते हैं मालीजे जो भी आपकी category है मालीजे आपके लिए technology से related अगर landing page बनाने है तो आप यहां पर देख सकते हैं 500 से जादा यहां पर templates already available हैं आप इनको देखके भी landing page बना सकते हैं यह आप ले एक बहुत सांदर idea देगा इसके अलावा जैसे कि मैंने बताया था कि आप simple सा भी एक landing page बना हैं यहां पर आपकी image रहे या कोई भी image रहे simple सा थोड़ा content बगरा लिखा रहे और उसके बारे में थोड़ी सी information रहे और simple सा बंदा email submit करें और जहां भी आप उस बंदे को भेजना चाहते हैं वहां पर वो चला जाए तो इस type का भी simple landing page भी आप बना सकते हैं तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि आप landing page कैसे बना सकते हैं तो यहां पर जो एक website में आपके लिए recommend करूंगा वह है HubSpot HubSpot obviously बात है बहुत ही सांदार आपके लिए templates मिल सकते हैं और इसके अलावा इनका पूरा एक CRM है CRM का फुल फॉर्म होता है customer relationship management आपके जो भी customers वगरा है उनके लिए 100% आप manage कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए इन्होंने बहुत सारे tools दी हैं आप यहां पर देख सकते हैं free hub spot CRM तो पूरा CRM इनका available है जिसमें आपके लिए marketing hub वगरा इसी type की बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो आप यह एक बार जरूर जोइन कीजिए क्योंकि मुझे personally बहुत पसंद आया इसलिए मैं आपके लिए recommend कर रहा हूं इसके अलाबाद चाहेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने open करके रखे हैं यह मैं आपके लिए next वीडियो में बता दूँगा यह जो mostly हैं इन सभी में आप फ्री में landing pages भी बना सकते हैं लेकिन यह मुझे personally पसंद आया इसलिए मैं आज आपको इसके बारे में बता रहा हूं यह जो है यह hubspot.com है लिंक मैं नीचे दे दूँगा यहाँ पे simple सा इस page पे आएंगे आप और यहाँ पे get started free पे आपको click करना है और यहाँ पे चुकी मेरा already account login है तो यह यहाँ पे मेरा name दिखाई दे रहा है मैं आपके लिए थोड़ा सा process पहले बता दिया करता हूं तो नीचे आपके लिए दिखाई दे रहा है create account with a new user तो यहाँ पे simple सा आपके लिए first name डालना है last name, email और आपको next button पे click कर देना है या फिर आप easiest way में जाना चाहें तो simple सा आपका जो google है या कहाँ जा है तो gmail का जो email है उसके through भी आप direct login कर सकते है या आप यहाँ पे देख सकते हैं यह जो है यह 100% free है no credit card needed जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है तो यह जो चीज है यहाँ पे आप 20 landing pages आप 100% free में बना सकते हैं तो यहाँ पे अभी में आपके लिए account भी login करके दिखा दिया करता हूँ आप यहाँ पे देख सकते हैं यह मेरा account दिखाई दे रहा है अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए सभी templates दिखाई देंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी templates यहाँ पे available हैं आपकी जो भी requirement है, देखिए मैंने आपके requirement पहले बता दी, आप simple सा एक email sign up वाला form बनाना चाहते हैं, वो आप बना सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर examples देख सकते हैं, आप इनके preview भी करके check कर सकते हैं, जैसे यह जो है, यह आपका किस type से आपका desktop पर दिखाए देगा, किस type से phone पर दिखाए देगा, तो वो सारी चीज़े आपके यहाँ पर दिखाए दे रही, यहाँ पर आपका logo आएगा, यहाँ पर आपका content आएगा, फिर आप यह fields बगएरा आप चाहेंगे, इतनी सारी fields रखनी है, वो आप रख सकते हैं, या फिर simple सा name और email या आप दो भी चीज कर सकते हैं, जो भी आपके लिए color change करना है, जो भी नई visit लगाने है, वो सारी चीज़े आप कर सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, फोन पर भी कैसे दिखाए दे रहा है, तो सारी चीज़े A to Z यहाँ पर दिखाए दे रही हैं, इसी टाइप से आप यह बाकी सब भी चाहें, तो आप चेक कर सकते हैं, अब इन्में से जो भी आपके लिए पसंद आता है, उसके साथ में आप जा सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, या simple सा कोई भी एक product है, जो आपके लिए दिखाना है, वो आप देख सकते हैं, या simple सा downloading वाला आपके लिए कोई भी product वगेरा promote करना है तो वो सारी चीज़ें कर सकते हैं मैं जो basically use करता हूँ मैं इसको as a bridge page use करता हूँ bridge page आपके लिए पता होगा कि traffic और affiliate page के बीच में जो एक page लगाते हैं उसको हम bridge page बोलते हैं bridge page का मतला होता है कि simple सा मेरा intention होता है कि मुझे emails collect करना है that's it तो यहाँ पर जो भी page आपके लिए पसंद आ रहा है वो page आप चूज कर लेना जैसे अभी फिलाल के लिए मैं ये वाला page चूज कर लिया करता हूँ architect newsletter करके मैंने simple सा इस पर click किया और यहाँ पर आपके लिए internal page name देना है ये किसी को भी दिखाई नहीं देगा तो जो भी आप name देना चाहें वो आप दे सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर free landing page करके लिख दिया करता हूँ और create new page पर मैंने click किया अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके लिए पूरा यह layout दिखाई दे रहा है यहाँ पर obviously बात है आपके लिए जो भी form रहेगा वो form select करना पड़ेगा जैसे यहाँ पर मैं click करूँगा यहाँ पर यह जो चीज है यह open हो जाएगी simple सा आप यहाँ पर click करेंगे जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं दो-तीन मैंने already बना के रखे हुए है मैं यहाँ पर create new करूँगा और मैं यहाँ पर इसका name भी change कर दिया करता हूँ and create पर मैंने click किया और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका form यहाँ पर आ गया है अगर आपको email बगेर हटाना है जो भी चीज़ें आपको editing करनी है वो सारी चीज़ें आप इसके अंदर कर सकते हैं style में आप सारी चीज़ें कर सकते हैं तो यह options सारे आपके पास होते हैं कि आपको किस टाइप से रखना है अब जैसे कि मैंने बोला कि मैं इसको as a bridge page यूज़ करता हूँ तो bridge page में क्या होता है कि मालेज़ें यहां पे कोई बंदा आया यहां पे किसी भी एक affiliate offer के बारे में लिखा रहेगा और साथ में यहां पे अपना वो email submit करने के बाद और यहां पे जैसे submit पे click करेगा then आप यहां पे एक setting कर सकते हैं यहां पे आपको दिखाई दे रहा होगा redirect to another page तो यहां पे मैं simple सा वो वाला URL डाल दूँगा जहां पे मुझे उसको बंदे को भेजना है तो यह जो है इसको मैं as a bridge page use करता हूँ और जैसे कि मैं आपके लिए बताया था है कि जरूरी नहीं है कि यह जो आपके लिए content बिला है यही आपके लिए use करना है आपके लिए इसके font change करना है वो आप कर सकते हैं जो भी content लिखा है वो change करना है वो सारी चीज़े कर सकते हैं इसके अलावा आपके लिए और भी कोई चीज जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि पेज पूरा खताम हो गया, कुछ भी नहीं है. मालिजे आपको सिंपल सा कोई भी एक इमेज लगानी है, तो यहाँ पर आईए, यहाँ पर एक इमेज एड कर दीजे, अब आप यहाँ पर अपनी इमेज जो भी लगाना चाहें, जैसे यहाँ पर कुछ इमेज पड़ी हुई है, यही इमेज मैं भी एड कर दिया करता हूँ. आपकी यहाँ पर इमेज आ गए, अब आप चाहरे हो कि इसके नीचे आपको बटन भी लगाना है, तो सिंपल सा बटन को यहाँ पर लेके आ जाएए, और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका बटन आ गया, अब इस बटन पर जो भी लिंक वगरा आप लगाना चाहें, वो आप लगा सकते हैं, अब लगा सकते हैं, अब लगा ओगे तो आप लगा के जो भी आपको लिंक देना, जैसे यहाँ पर हब स्पोर्ट लिखा हुआ है, आप चाहें तो मैं यहाँ पर मालीजे अपनी वेबसाइट डाल दिया करता हूं कि कोई भी बंदा आएगा, तो वो इस वेबसाइट पर चला जाएगा, ठीक है, तो यह जो है, यहाँ पर यहाँ पर चीज इस टाइप से हो गया, www.anantviasony.in पर यह बंदा जाएगा, आप चाहते हो कि new window में यह चीज open हो, तो आप इसको भी add कर सकते हैं, और जो यहाँ पर text लिखा हुआ है, वो text भी लिख दिया करता हूँ, read blogs, मालिजे, यह मेरा blog है, तो मैंने यहाँ पर read blogs लिख दिया, ठीक है, और इसी tab से आपको बाकी कोई भी चीज लगाने है, मालिजे, कोई आपका YouTube का वीडियो है, वो आपके लिए यहाँ पर add करना है, simple सा यहाँ पर आईए, आप यहाँ पर वीडियो URL यहाँ पर paste करेंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसने सारी चीज़े यहाँ पर fetch कर लीए, आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा वीडियो यहाँ पर आ गया, और जो भी automatic adjustment, original size बगएरा, अगर आप custom thumbnail लगाना चाहें, तो वो भी आप लगा सकते हैं, मैं अभी यहाँ पर 500 कुछ कर दिया करता हूं, और यहाँ पर आप जैसे apply changes करेंगे, तो यह जो चीज है, वो थोड़ी सी बड़ी दिखाई देने लगी, कि जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, इतना बड़ा यह वीडियो दिखाई देने लगा, तो बंदा चाहें, तो अंदर भी यहाँ पर देख सकता है, आप चाहें कि इसको आपको center में लेके आना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़े भी आप यहाँ से आके alignment बगएरा में, सारी चीज़े आप कर सकते हैं, लेकिन मेरा जो आपके लिए best recommended है, कि यहाँ पर जो आपने fix size लगाई है, यह आप exact wait मत करना, आप इसको automatic ही रखना, automatic का एक फायदा यह होगा, कि जो भी device होगी, उसके हिसाब से यह चीज़ adjust हो जाएगी, अगर कोई laptop में खोलेगा, तो यह बड़ा दिखाई देगा, अगर phone में खोलेगा, तो यह चोटा दिखाई देगा, तो उस हिसाब से आपको इसको automatic क आपका बन गया, इसी type से आप सारी चीज़ें इसमें add कर सकते हैं, मैंने आपके लिए कुछ चीज़ें बता ही हैं, इसके बाद आप यहाँ पे कोई भी text बगरा लिखना चाहें, यहाँ पे आपने यह चीज़ तो add कर दी, इसके बीच में आपके लिए कुछ text लिखना है, तो simple सा यहाँ पे जो आपके लिए rich text दिखाई दे रहा है, वो आप यहाँ पे उठा के डाल दीजें, और आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी text बगरा आप लिखना चाहें, वो सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं, मुझे सिर्फो सिर्फ heading चाहिए है, तो मैंने यहाँ पे इस type से add कर दिया, और आप इसको center बगरा में लेके आना चाहते हैं, तो यहाँ से आके आप center में लेके आ जाईए, तो कुल मिला के आप एक बहुत सांदार landing page बना सकते हैं, जिस type का भी आप चाहें, जो भी चीज़ें आप चाहें, वो सारी चीज़ें आप change कर सकते हैं इसके अलावा आप और भी चीज़ें देख सकते हैं, नीचे भी आपको कहीं form बगरा add करना है, image बगरा add करना है, icons बगरा भी आपको add करना है, जैसे यहाँ पर मैं यह icons लेके आजाता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक icon आगया, अब इसको आपको change करना है, yes में क इतनी चीज़ें आपके लिए मिलती हैं, आप इनके थुरू ही एक बहुत सांदा landing page बना सकते हैं, इसके बाद आप यहाँ पर content बगरा भी देख सकते हैं, content भी आपके लिए different type का मिलता है, और आपको theme चुकी मैं already बता चुका हूँ, कि आपको theme बगरा change करना चाहें, तो सारी चीज़ें कर सकते हैं, कि मालेचे इसमें जो भी colors बगरा हैं, वो colors बगरा आपको किस type से रखना है, मालेचे, theme का मतलब होता है, कि एकी साथ आपकी सारी चीज़ें change हो जाएंगी, है ना मालेचे, यहाँ पर जो body text है, तो यह वाला दिखाई दे रहे, इसकी जगह और कई भी body text नहीं है, अगर मैं अब यहाँ पर heading वाले करूँगा, तो आप यहाँ पर देखना सभी के सभी, जैसे एक यहाँ पर heading और एक नीचे heading, तो यह जो भी heading रहेगी, वो पूरी heading की heading change हो जाएगी, तो यह भाला font में भी select कर दिया करता हूँ, अभी आप यहाँ प पर यह जो चीज है, यह red color हो जाएगी, यहाँ पर भी red color हो गया, तो depend on जो भी आपकी requirement है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं, तो इस type से आपका complete बन सकता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और जैसे ही आप पूरा satisfied हो जाते हैं, आप इसका एक बाद कैसा दिखाई दे रहा है, अगर सारी चीज़ें ठीक हैं, तो good है, अगर आपको इसमें कोई और modification लगता है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर change कर सकते हैं, आपका phone में कैसे दिखाई दे रहा है, बाकी सभी device में कैसे दिखाई देगा, तो वो आपके लिए सारी पर भी ऐसा हो सकता था, तो मेरे ख्याल से जो मैंने आपके लिए बताया है, कि सिंपल सा आपका जो भी आप यहाँ पर वीडियो या कुछ भी लगा रहा है, आपको उसको responsive रखना है, यह एक सिंपल सा तरीका है, जिससे आप landing page बना सकते हैं, और landing page में है, जैसे कि मैंने आपके लिए बता दिया है, कि आप कोई भी landing page बना रहा है, आपको किसी भी बंदे को किसी offer पर send करना है, तो यह चीज में आपके लिए यहाँ पर already बता चुका हूँ, कि कोई भी बंदा यहाँ पर submit या subscribe या जो भी आप यहाँ पर text लिखना चाहें, जैसे मैं यहाँ automation भी करना चाहते हैं, कि आप different type के email उसके लिए send करना चाहते हैं, notification करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज हैं आप यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ओ यहाँ पर देख सकते हैं यह तो आपका एक सिंपल सा URL है जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं अनन्तुजा सॉनी.hubspot pagebuilder.com करके यह आपका एक बन गया मतलब सब डोमेन आपके लिए मिलता है और इसके बाद यहाँ पर एक URL यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं तो जैसे फ्री लेंडिंग पेज है या सिंपल सा आप लेंडिंग पेज बनाना चाहिए या इसको कुछ भी चेंज करना है वह आप कर सकते हैं matter, description, featured image अगर आप लगाना चाहिए featured image का benefit यह रहा करता है कि आप इस page को कहीं भी social media वगरा पे share करते हैं तो आपकी image भी आएगी तो आप इसको on कर देना और यहाँ पे जो भी image आपको लिए दिखाना है वो image आप upload कर देना तो अभी जैसे मैंने यहाँ पे एक image upload कर दिया है तो जो भी आप लिए लगता है वो image आप यहाँ पे choose कर सकते हैं ठीक है यह सारी चीज़े हो गई इसके बाद यहाँ पे optimize का भी option है कि आपको अगर लगता है कि इसमें आप लिए और भी कुछ चीज़े लगती हैं कि माले हैं और आपको चाहिए कि आपको आज publish नहीं करना है 15 दिन बात publish करना है तो आप यहाँ पे date time भी select कर सकते हैं और यहाँ पे simple सा मैंने publish पे click किया, publish now पे click किया और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका landing page बन गया और आप इस landing page को अभी check कर सकते हैं आप यहाँ प आ रही है अब यहाँ पे जब भी कोई इस download link पे click करेगा तो वो जाएगा anantvijaysoni.in पे तो मैं आपके लिए click करके भी दिखाऊंगा साथी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हमने image लगाई थी read block का लगाए था यहाँ पे भी click करेगा तो वो anantvijaysoni.in पे जाने वाल अगर कोई बंदा यहाँ पी click करेगा एमेल डालने के बाद वो click करेगा आप यहाँ पे किसी भी affiliate offer या CP offer की link भी दे सकते हैं मैंने जो यहाँ पे link दी थी वो मैंने अपने blog की link दी थी वो यहाँ पे click करेगा या यहाँ पे दोनों जगह पे click करने के बाद वो मेरी website पे ही जाएगा तो मैं यहाँ पे simple सा आपके लिए click करके दिखा दिया करता हूं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरी website पे यह वाला user आ गया है तो मैं कुल मिला के simple सा आपके बताना चाहता था कि इसी type से आप एक landing page बना सकते हैं जो आपके लिए email marketing में बहुत ज्यादा helpful हो सकता है और साथ ही आप अगर जो भी आपके पास CPA marketing वाले offer हैं या affiliate marketing वाले offers हैं जो भी आप अगर social media बगिर आपे share नहीं कर पा रहे हैं तो आप इस tool के साथ में आप social media पे भी share कर सकते हैं तो आई होप यहां पर सारी चीज़ें आपके लिए समझ में आ गई होगी अभी भी आपका landing page बनाने से related कोई doubt है आप मुझे comment कीजे और जैसा कि मैंने आपके लिए बोला था कि जो भी landing page बनाने वाले free platform है वो भी आपके लिए मैं लेके आऊंगा तो make sure आप subscribe जरूर कर ल थैंक्यू दोस्तो